हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग, कैसे हो? आई होप कि आप लोग अच्छे ही होंगे। सो फ्रेंड्स, आप सभी लोगों को पता है कि हमारे चैनल पे UP B.Ed entrance exam 2022 के लिए टॉपिक वाइज की क्लासेस स्टार्ट हो गई हैं। अगर आप लोग पिछली क्लासेस को नहीं देखें तो आप लोग प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। प्लेलिस्ट में आपको सभी सब्जेक्ट की इंपॉर्टेंट क्लासेस मिल जाएंगी। मैं आपको बता दूं, अगर आपको फ्री सीट लेना है तो आप लोग अपनी तैयारी अभी से स्टार्ट कर दीजिए। फॉर्म का वेट मत करिए, फॉर्म तो आपका आ ही जाएगा। तैयारी आप लोग अभी से अपने स्टार्ट कर दीजिए। डेली कम से कम चार से पाँच घंटे पढ़ाई आप लोग किया करें। जितनी भी क्लासेस होती हैं उन क्लासेस को ज़रूर देखा करें, टॉपिक वाइज क्लासेस को ज़रूर देखा करें, इनकी प्रॉपर नोट्स बनाइए, रिवीजन करते चलिए हफ्ते में। तो चलिए इस क्लास को स्टार्ट करते हैं। और मैं आपको बता दूं, अभी आपको प्रैक्टिस नहीं करना है। जो मॉक टेस्ट वगैरह आप लोग देते हैं पचास पचास क्वेश्चंस का, वो आपको अभी सॉल्व नहीं करना है, क्योंकि जब आप लोग टॉपिक वाइज नहीं पढ़े हैं तो आपके समझ में क्या आएगा, हम क्या सॉल्व कर रहे हैं क्या नहीं सॉल्व कर रहे हैं। प्रैक्टिस सेट सॉल्व करने का ये मतलब होता है कि जब आप लोग टॉपिक वाइज एक बार पढ़ लें, syllabus खत्म कर लें, तब आप लोग प्रैक्टिस सॉल्व करें, उसमें तब आपको पता चलेगा कि हमारी अभी कहाँ पे जो है तैयारी नहीं हुई है, कहाँ पे क्वेश्चंस गलत हो रहे हैं, तब आपको सॉल्व करना है। अभी आपको टॉपिक वाइज पढ़ना है, syllabus खत्म करना है, उसके बाद आपको जो है प्रैक्टिस सेट सॉल्व करना है। प्रैक्टिस सेट मैं खुद ही सॉल्व कराऊंगा, बस आपको जुड़े रहना है मेरे चैनल से। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर लीजिएगा। जितने भी टॉपिक वाइज की क्लासेस होती हैं, हिंदी की हो गई, जीके जीएस की हो गई, इनकी आप लोग नोट्स डेली बनाते चलें। उसके बाद आपको रिवीजन करना है, उसके बाद मैं आपको प्रैक्टिस सेट सॉल्व करवाऊंगा। तो चलिए आज के इस टॉपिक में, आज की इस क्लास में प्रत्यय पढ़ाऊंगा। प्रत्यय उपसर्ग की क्लास हो गई है और उसके बाद प्रत्यय और उपसर्ग के क्वेश्चंस करवा दूंगा, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस करवा दूंगा, ठीक है। टॉपिक वाइज ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस मैं करवाते चलूंगा। ओके, इससे एक भी बाहर प्रश्न नहीं जाएगा प्रत्यय से, ये मेरी गारंटी है। एक प्रश्न पक्का आएगा इससे। डेली साढ़े नौ बजे हिंदी लैंग्वेज की क्लास होती है। चलिए यहाँ पर क्लासेस का टाइमिंग आप लोग देख सकते हैं। और ये हमारा क्रैश कोर्स है, क्रैश कोर्स ले सकते हैं। एक सौ उनचास रुपये में आपको बीएड प्रवेश परीक्षा का पूरा मटेरियल देखने को मिलेगा। वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दिया हूँ, आप लोग परचेज कर सकते हैं। चलिए सबसे पहले प्रत्यय की परिभाषा आपको लिखनी है। यहाँ पे परिभाषा अभी मैं आपको बता रहा हूँ। प्रत्यय है क्या? प्रत्यय दो शब्दों प्रतिधन आय से मिलकर बना है, जिसमें प्रति का अर्थ क्या होता है? साथ में, और बाद में, और आय का अर्थ है चलने वाला। अर्थात प्रत्यय का अर्थ है शब्दों के साथ पर बाद में चलने वाला या लगने वाला शब्दांश। तो ये आपको याद रखना है, ठीक है। प्रत्यय जो है दो शब्दों से मिलकर बना है, प्रतिधन आय से, ये भी आपको पता होना चाहिए। प्रति का अर्थ क्या होता है? साथ में, ये भी आपको पता होना चाहिए। चलिए प्रत्यय की सभी लोग परिभाषा लिखेंगे यहाँ पे।
प्रत्यय की परिभाषा लिख लीजिए, जो शब्दांश धातु रूप या शब्दों के अंत में लगकर नए शब्दों का निर्माण करते हैं उन्हें प्रत्यय कहते हैं। एक बार फिर से रिपीट कर रहा हूं, जो शब्दांश धातु रूप या शब्दों के अंत में लगकर नए शब्दों का निर्माण करते हैं उन्हें प्रत्यय कहते हैं। प्रत्यय अविकारी शब्द होते हैं। प्रत्यय कौन से शब्द होते हैं? अविकारी शब्द होते हैं। एग्जाम्पल यहाँ पे देखिए, जैसे दासता, दासता, दास यहाँ पे मूल शब्द है और ता यहाँ पे प्रत्यय है। दासता में अगर पूछा जाए कि दासता में प्रत्यय कौन सा है तो ता प्रत्यय है। और जैसे यहाँ पे, जैसे यहाँ पे बड़ाई, बड़ाई में अगर पूछे कि बड़ाई में कौन सा प्रत्यय है तो आई प्रत्यय है। कौन सा प्रत्यय है? आई प्रत्यय है। ठीक है, समझ में आ गया। प्रत्यय के भेद कितने होते हैं? तो प्रत्यय के मुख्यतः दो भेद होते हैं। कौन कौन से? कृत प्रत्यय और तद्धित प्रत्यय। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे आप लोग इनको नोट करेंगे, हिंदी के कुछ प्रमुख कृत प्रत्यय एवं उनसे निर्मित शब्द। अभी मैं हिंदी के आपको बता रहा हूँ, उसके बाद संस्कृत के आपको अभी मैं बताऊंगा। जैसे यहाँ पे देखिए, पियक्कड़ हो गया, घुमक्कड़ हो गया, भुलक्कड़ हो गया, तो इसमें कौन सा प्रत्यय है? अक्कड़ प्रत्यय है। पियक्कड़ हो गया, घुमक्कड़ हो गया, भुलक्कड़ हो गया, तो इसमें अक्कड़ प्रत्यय है। चिल्लाहट, मुस्कुराहट, घबराहट, इसमें आहट प्रत्यय है। कौन सा प्रत्यय है? आहट। लुटेरा, चितेरा, इसमें एरा प्रत्यय है। खवैया हो गया, गवैया हो गया, तो इसमें वया प्रत्यय है। मनौती, फिरौती, बपौती, चुनौती, बुढ़ौती, इसमें आपका औती प्रत्यय है। कौन सा प्रत्यय है? औती प्रत्यय है। इनको आप लोग नोट करिएगा। ओके, फिर मैं इसी चैप्टर का जो है ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सॉल्व करवा दूंगा प्रत्यय और उपसर्ग के। ओके, समझौता, समझौता में औता प्रत्यय है। झगड़ालू में आलू प्रत्यय है। बढ़िया हो गया, जड़िया हो गया, घटिया हो गया, छलिया हो गया, खटिया हो गया, तो इसमें आपका जो है और ये रसोइया हो गया, तो इसमें आपका ईया प्रत्यय है। कौन सा? ईया प्रत्यय है। बीएड में बेहतरीन स्कोर अगर आपको करना है तो आप लोग हमारे चैनल से जुड़े रहें। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर लीजिएगा। इस चैनल के माध्यम से आपको निश्चित ही मदद मिलेगी। जो भी यूपी बीएड की अपडेट है कि वो अपडेट आपको सबसे पहले इसी चैनल के माध्यम से आपको देखने को मिलेगी। अगर आपके मन में बीएड से संबंधित कुछ डाउट्स है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में अपना डाउट क्लियर कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे देखिए, अगर पूछ ले खिलौना में कौन सा प्रत्यय है, बिछौना में कौन सा प्रत्यय है, तो औना प्रत्यय है। रटंत हो गया, भिड़ंत हो गया, गढ़ंत हो गया, तो इसमें अंत प्रत्यय है। भूला, फेरा, घेरा, देखा, सोचा, इसमें आ प्रत्यय है। कौन सा प्रत्यय है? आ प्रत्यय। उसके बाद जैसे पूछ ले लड़ाई, पढ़ाई, कमाई, मिठाई, पंडिताई, लिखाई, इसमें कौन सा प्रत्यय है? तो इसमें आपका आई प्रत्यय है। कौन सा प्रत्यय है? आई प्रत्यय। उसके बाद मनन पूछ ले, ढक्कन पूछ ले, बेलन पूछ ले, ऐठन पूछ ले तो इसमें अन प्रत्यय है। सजावट, ये वाला बहुत पूछा जाता है, सजावट, मिलावट, लिखावट, बनावट, ये इसको स्टार लगा के ऐसे हाईलाइट कर लीजिएगा। सजावट का पूछे तो आवट प्रत्यय है, मिलावट में भी आवट प्रत्यय है, लिखावट में भी आवट प्रत्यय है, बनावट में भी आवट प्रत्यय है, थकावट में भी आवट प्रत्यय है। इसमें स्टार लगाइएगा, ठीक है, हाईलाइट कर लीजिए इसको। उसके बाद पावना, डरावना, सुहावना, आवना प्रत्यय है इसमें। पावनी, डरावनी, सुहावनी का बहुत पूछा जाता है तो सुहावनी में आपका आवनी प्रत्यय है। ओके, चलिए जैसे पूछ ले बोली, बोली में आपका बड़ी ई है, ठीक है, प्रत्यय। हंसी का बहुत पूछा जाता है तो ई प्रत्यय है। धमकी, टोकरी, नाली, मंडली, मंडली वाला भी बहुत पूछा जाता है तो मंडली में भी ई प्रत्यय है, ठीक है। कमाऊ, टिकाऊ का बहुत पूछा जाता है, टिकाऊ, बिकाऊ, चलाऊ, टिकाऊ वाला हाईलाइट कर लीजिए, टिकाऊ में आऊ प्रत्यय है। ओके, निकास, प्यास, मिठास का बहुत पूछा जाता है, हाईलाइट करिए इसे। मिठास, मिठास में आस प्रत्यय है। भार हो गया, आड़ हो गया, जांच हो गया, इसमें आ प्रत्यय है। ओके, चलिए उठान, मिलान, सम्मान, मुस्कान, ढलान, इसमें आपका आन प्रत्यय है। ओके, चलिए आगे देखिए, आगे ये है बुलावा, पछतावा, बढ़ावा, छलावा, चढ़ावा, इसको हाईलाइट करिए, ये बहुत पूछा जाता है इसमें से, ठीक है। पछतावा वाला बहुत पूछा जाता है, पछतावा में आवा प्रत्यय है। ओके, चलिए आगे देखिए, कटाव हो गया, खिंचाव हो गया, ठहराव हो गया, चुनाव हो गया, घुमाव हो गया, बहाव हो गया, तनाव हो गया, तो इसमें आव प्रत्यय है। गिनती, बढ़ती, घटती, चढ़ती, ती प्रत्यय है। सुनवाई, लगवाई में वाई प्रत्यय है। मिलाप में आप प्रत्यय है। पुजापा में आपा प्रत्यय है। भुलावल में आवल प्रत्यय है। ओके, चलिए अवनी प्रत्यय किसमें है? पिसौनी में। पिसौनी बिछौनी का पूछे तो अवनी प्रत्यय है। बचत हो गया, खपत हो गया, पढ़त हो गया, तो इसमें ता प्रत्यय है। कुंठती, कुठंती में ती प्रत्यय है। भरनी, चटनी, मथनी में आपका नी प्रत्यय है, नहीं तो आप लोग ई लगा दें। भरनी हो गया, चटनी हो गया, मथनी हो गया, तो इसमें नी प्रत्यय है, इसको हाईलाइट करिए अच्छे से, इसको रिवीजन करिएगा आप लोग। ओके, चलिए अगर मिलनसार पूछे तो सार प्रत्यय इसमें, लड़ैत में पूछे तो एत प्रत्यय है। ओके, चलिए बचैया में पूछे तो अया प्रत्यय है। कहावत का बहुत पूछा जाता है, हाईलाइट करिए इसे, कहावत में आवत प्रत्यय है। जिंदगी गंदगी में गी प्रत्यय है, गी, इसको भी हाईलाइट करिए। औपचारिक, इसको हाईलाइट करिए पूरा, ये ये इसको पूरा हाईलाइट करिए। औपचारिक हो गया, वैज्ञानिक हो गया, आंशिक हो गया, धार्मिक हो गया, वैचारिक हो गया, तो इसमें इक प्रत्यय है। कौन सा प्रत्यय है? इक प्रत्यय है। लड़ाका पूछे तो आका प्रत्यय है। कसौटी में औटी प्रत्यय है, ठीक है, ई प्रत्यय जल्दबाजी में मत लगा दीजिएगा, कसौटी में औटी है। कसौटी में कौन सा प्रत्यय है? औटी प्रत्यय है। मथानी में आनी है, ठीक है। पढ़ने वाला, मरने वाला में वाला प्रत्यय है। तैराक में आक प्रत्यय है। टिकाऊ में आऊ प्रत्यय है। मरियल, अड़ियल, इसमें ईयल प्रत्यय है, ठीक है। इनको सभी को नोट करना है आपको, ठीक है। नोट्स आपको डेली बनाना है, जितने भी टॉपिक वाइज की क्लासेस होती हैं, जीके हो गया, हिंदी हो गया, इनकी नोट्स आपको बनाना है, ठीक है।
उड़ंकु में अंकु प्रत्यय है, भगोड़ा में ओड़ा प्रत्यय है, खोया सोया पाया, इसको हाईलाइट करिए, ये वाला या प्रत्यय है, ठीक है। चलिए अब यहाँ पे संस्कृत के कुछ प्रमुख कृत प्रत्यय हैं और उनसे निर्मित शब्द हैं, जैसे कर्तव्य का पूछे, अगर आप लोग इसे तैयार कर लेंगे तो इससे एक भी बाहर आपका प्रश्न नहीं जाएगा, ठीक है। कर्तव्य, वक्तव्य, गंतव्य, इसमें तव्य प्रत्यय है। श्रवणी, दर्शनी, ये बहुत पूछा जाता है। पूजनी, इसको हाईलाइट करिए ये वाला, श्रवणी, दर्शनी, पूजनी, इसमें अनी प्रत्यय है, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है ये वाला पॉइंट। श्रवणी, दर्शनी, पूजनी, दर्शनी पूजनी बहुत पूछा जाता है, तो इसमें अनी प्रत्यय है। ओके, अंदना, सॉरी वंदना, वेदना, प्रार्थना, कामना, भावना, प्रार्थना में भी अना प्रत्यय है। ओके, चलिए आगे देखते हैं। गमन का पूछ ले, जलन का पूछ ले, चलन का पूछ ले, तो इसमें आपका जो है अन प्रत्यय है। तनु बंधु में उ प्रत्यय है, भिक्षुक भावुक में उक प्रत्यय है, त्यागी परोपकारी, ये वाला याद कर रखिएगा, ये वाला में हाईलाइट करिए इसको, ये वाला इसे हाईलाइट करिए सभी लोग। त्यागी पूछ ले तो ई प्रत्यय है, परोपकारी पूछ ले तो ई प्रत्यय है, और सावधानी पूछ ले तो ई प्रत्यय है, बड़ी ई रहेगा, ठीक है। चलिए लेखक में पूछ ले, ये भी बहुत पूछा जाता है, लेखक में अक प्रत्यय है, गायक में भी अक प्रत्यय है, अध्यापक भी बहुत पूछा जाता है तो अध्यापक में अक प्रत्यय है, और यहाँ पे चालक वाला पूछा जाता है, चालक में अक प्रत्यय है, ठीक है। चलिए जलचर का पूछे तो आ होगा। आगे देखिए ये भी बहुत पूछा जाता है, ये नेता वाला इसमें बहुत पूछा जाता है, नेता, ज्ञाता, उसके बाद अभिनेता, मूर्खता, क्रेता, इसको नोट करिएगा ता प्रत्यय वाला, इसमें सभी में ता प्रत्यय है। ओके, चलिए, हालांकि ये इतना नहीं पूछा जाता है। यहाँ पे तद्धित प्रत्यय देखिए किसे कहते हैं, संज्ञा, सर्वनाम तथा विशेषण शब्दों के अंत में लगने वाले प्रत्यय शब्द को तद्धित प्रत्यय कहते हैं। इनके योग से बनने वाले शब्द तद्धितांत कहलाते हैं। जैसे यहाँ पे बंधुत्व हो गया, लघुत्व हो गया, वीरत्व हो गया, ठीक है। बंधुत्व क्या हो जाएगा, बंधु धन तत्व हो जाएगा, त्वत्व इसमें प्रत्यय है। ओके, चलिए, और ये पॉइंट बहुत ही इंपॉर्टेंट है, स्टार लगा लीजिएगा, एग्जाम में बहुत पूछा जाता है कि हिंदी में कृत प्रत्ययों की संख्या कितनी है, तो हिंदी में कृत प्रत्ययों की संख्या है 28। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये वाला। ओके सो फ्रेंड्स, ये थी आज की प्रत्यय की क्लास। कैसी ली क्लास कमेंट बॉक्स में ज़रूर रहिएगा। अब मैं उपसर्ग और प्रत्यय, उपसर्ग और प्रत्यय के लगभग 70 प्रश्न करवाऊंगा, ऑब्जेक्टिव प्रश्न करवाऊंगा, ताकि आपका प्रैक्टिस भी हो जाए और डाउट भी क्लियर हो जाएगा। अभी मैं जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस करवाऊंगा ये टॉपिक वाइज ही करवाऊंगा, ठीक है। अलग से प्रैक्टिस सेट नहीं सॉल्व कराऊंगा कि 50 क्वेश्चन में सब चैप्टर के अलग अलग रहें, ऐसा अभी आपको नहीं करवाऊंगा। अभी आपको मैं केवल ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस टॉपिक वाइज के करवाऊंगा, जो मैं पढ़ा रहा हूं उसी के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस करवाऊंगा। उसके बाद जब आपका syllabus खत्म हो जाएगा तब मैं प्रैक्टिस सेट सॉल्व करूंगा। ओके, ये क्लास कैसी लगी क्लास कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। तो मिलते हैं अगली वीडियो पे। इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट बॉक्स में अपनी फीडबैक ज़रूर दीजिएगा और भी क्लासेस आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगी। तो मिलते हैं अगली क्लास पे। फ्री पीडीएफ के लिए आप लोग हमारे टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन हो सकते हैं। टेलीग्राम चैनल का नाम है education with Sahil. ओके, और क्रैश कोर्स भी ले सकते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दिया हूँ। एक सौ उनचास रुपये में आपको पूरा मटेरियल देखने को मिलेगा। इसमें आपको टेन ईयर के प्रीवियस पेपर्स भी आपको देखने को मिलेंगे। Thank you so much.